Hello everyone, welcome to foundation classes. My name is Amit. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा सेशन है इसमें हम vygotsky theory, जो कि आपका CTET के लिए most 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 important topic है, यहाँ से आपके दो से तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। तो आज हम vygotsky theory से रिलेटेड आपके फिफ्टी प्लस जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं ना उनको करने वाले हैं। और ये जो क्वेश्चंस हैं आपके दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार तेईस तक जो CTET हुए हैं अब तक उनके क्वेश्चंस हैं। तो आप समझ सकते हैं ये आपके लिए कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका जो CTET का एग्जाम है उसके लिए आपके पास सिर्फ और सिर्फ सिक्स डेज बचे हैं। तो अब आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे ना उतना ही आपके लिए बेनिफिट है। इसके जस्ट बाद मैं आपके लिए ईवीएस के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उनके क्वेश्चंस लेकर आऊँगा। तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। According to Lev Vygotsky, new knowledge is constructed in a zone between. देखिए मैंने दोनों लैंग्वेज के अंदर क्वेश्चन को लिखा है, जिसमें आप कंफर्टेबल हो ना उस लैंग्वेज को आप प्रेफर कीजिए। लेव vygotsky के अनुसार नए ज्ञान का निर्माण निम्नलिखित के बीच के क्षेत्र में किया जाता है। देखिए इसको करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। vygotsky ने बात की है जेडपीडी जोन की। तो आपको याद रखना है जेडपीडी जोन का मतलब क्या होता है, जोन ऑफ प्रोक्सिमल डेवलपमेंट। आपको पता होगा, अब तक आपने सिलेबस को कवर कर लिया होगा तो आपको जेडपीडी के बारे में पता होगा, फिर भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। ZPD zone of proximal development, इसमें इन्होंने क्या बताया आप समझिए। इन्होंने कुछ लेवल्स दिए, इन्होंने बताया आप ये मानिए, ये मान लो फर्स्ट लेवल है, यहाँ से लेकर और यहाँ तक। इन्होंने बताया यहाँ पे जो टास्क है ना ये बच्चा ईजिली कर लेगा ना, उसे किसी की हेल्प की जरूरत है, कुछ भी नहीं, उसे मतलब आता है, यहाँ पे वो चीज़ों को करने में एक्सपर्ट है इस लेवल के अंदर, ठीक है। उसके बाद आता है नेक्स्ट लेवल। उसने बताया यहाँ पे जो टास्क होंगे ना वो बच्चा कर लेगा, लेकिन उसे हल्की सी क्या होगी, डिफिकल्टी होगी करने के अंदर। आपको ये याद रखना है, लेकिन वो कर लेता है, याद रखिए आप, कर लेगा, बेशक डिफिकल्टी से हो लेकिन कर लेगा, उसे हल्की सी डिफिकल्टी होगी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट लेवल, यहाँ पे उन्होंने बताया यहाँ पे जो टास्क होंगे ना वो बच्चा अकेला नहीं कर सकता, उसे किसी की हेल्प चाहिए। क्या चाहिए, किसी की हेल्प। और इस हेल्प करने को ही बोला गया है स्केफोल्डिंग। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको याद रखना आप। इसको हिंदी में बोलते हैं पाड़, ठीक है, क्या बोलते हैं, पाड़, और इंग्लिश में क्या बोलते हैं, स्केफोल्डिंग। यानी कि जब बच्चा किसी काम को अकेले नहीं कर सकता है लेकिन किसी की हेल्प से वो उस काम को आसानी से कर लेता है, इसे बोला जाता है स्केफोल्डिंग, इस हेल्प देने को, ठीक है। और उसके बाद आता है नेक्स्ट लेवल। यहाँ पे जो टास्क होंगे ना वो बच्चे के बहुत ही ऊपर है, इनके बारे में वो सोच भी नहीं सकता, ठीक है। तो अब आता है जेडपीडी। जेडपीडी के अंदर कौन कौन सा जोन शामिल होता है, आपके ये दो जोन।
जहां पे वो चीज़ों को थोड़ी डिफिकल्टी से अपने आप ही कर लेता है, यानी कि उसको पता है कैसे होगा और वो कर लेगा आसानी से, ठीक है। और एक वो लेवल जहां पे बच्चा किसी की हेल्प से करता है। तो ये दोनों जोन है ना, ये आपके जेडपीडी के अंदर काउंट होते हैं। और इनका मतलब ये है क्या तो बच्चा जानता है और क्या वो किसी की हेल्प के साथ यानी कि जानने के कैपेबल है। देखिए इससे ऊपर वाले टास्क तो क्या है, इंपॉसिबल है उसके लिए। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। आगे देखते हैं। अब देखिए, अब आप क्वेश्चन के ऊपर आइए। अब व्हाट ए चाइल्ड नो, यानी कि क्या तो बच्चा जानता है, and is capable of knowing, क्या वो जानने के लायक है, यही होगा आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। आप समझ गए होंगे। तो ये आपका आंसर नंबर यहां पर क्या होगा, आंसर नंबर ए। आगे चलते हैं, पीयर ग्रुप्स। देखिए देखिए आपका जो समाजीकरण होता है ना, सोशलाइजेशन, इससे रिलेटेड कुछ क्या होती है, एजेंसी होती हैं। और एक को लिया गया नाम प्राइमरी एजेंसी और एक नाम दिया गया सेकेंडरी एजेंसी, ठीक है। अब प्राइमरी में कौन कौन आती हैं, आपकी फैमिली, सिर्फ और सिर्फ आपकी फैमिली आएगी प्राइमरी के अंदर। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन भी देखना पड़ेगा, हम ये आगे देखेंगे, हम क्वेश्चंस आएंगे आपके सामने। और एक होती है सेकेंडरी एजेंसी। सेकेंडरी एजेंसी के अंदर वो चीजें आती हैं जैसे आपका स्कूल हो गया, और ये सबसे बेस्ट सेकेंडरी एजेंसी मानी गई है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। आपके पड़ोसी हो गए भाई, यानी कि आपके नेबर हो गए, ठीक है। आपके पीयर ग्रुप्स हो गए। पीयर ग्रुप्स का मतलब होता है समकक्षी, जो आपके साथ कक्षा के अंदर पढ़ते हैं, ठीक है। आपके फ्रेंड्स हो गए, आपका धर्म हो गया यानी कि रिलीजन, मीडिया हो गया, जो आप टीवी वगैरह देखते हैं ना, ये सब चीज़ें। और इन सब चीज़ों से क्या होता है, आपका सामाजिकरण होता है, सोशलाइजेशन होता है, यानी कि वो सारी चीज़ें सोशलाइजेशन के अंदर आती हैं जहाँ से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। लेकिन जब एक छोटा बच्चा जन्म लेता है ना, तो सबसे पहले वो अपनी फैमिली से सीखता है, इसलिए फैमिली को प्राथमिक यानी कि प्राइमरी एजेंसी बोला गया है, और बाकी सब चीज़ें सेकेंडरी के अंदर रखी गई हैं, ठीक है। और इसके साथ आपको एक चीज़ और याद रखनी है, अगर आपसे पैसिव एजेंसी पूछी जाए ना, पैसिव एजेंसी ऑफ सोशलाइजेशन, तो ये आती है आपकी लाइब्रेरी। और आपको पता होगा लाइब्रेरी को क्यों कहते हैं। देखिए लाइब्रेरी है, वहां पर काफ़ी बच्चे एक साथ बैठकर पढ़ रहे हैं, तो नॉर्मल सी बात है आप समाज के बीच में तो बैठे हुए हैं, सामाजिकरण तो आपका हो रहा है, लेकिन आप वहां पे क्या कर रहे हैं, आप अकेले बैठकर पढ़ रहे हैं, चुपचाप पढ़ रहे हैं, किसी के साथ कन्वर्सेशन नहीं कर रहे आप, तो इसलिए उसको बोला गया है पैसिव यानी कि निष्क्रिय। और एक होता है आपका एक्टिव, सक्रिय। अब एक्टिव का मतलब क्या है, जहां पर आप एक दूसरे से बातचीत करके कुछ सीखते हैं, जैसे बच्चा अपने फैमिली वाले से सीखता है, ठीक है। जहां पर बच्चा जैसे नेक्स्ट में स्कूल हो गया, आपके पड़ोसी हो गए, पीयर ग्रुप्स हो गए, तो यहाँ पर क्या करता है बच्चा, एक दूसरे के साथ कन्वर्सेशन करता है, तब वो सीखता है, ठीक है। तो अब हम लौटते हैं क्वेश्चन के ऊपर। देखिए आप, Peer groups has a significant role in secondary socialization of childhood, यानी कि बच्चों के द्वितीयक समाजीकरण में उनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यही क्या होगा आपका करेक्ट होगा भाई। भाई नॉर्मल सी बात है, महत्वपूर्ण भूमिका होती है और क्या है, द्वितीयक समाजीकरण की एजेंसी है ये। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर नंबर ए। आगे आप ऑप्शंस को देख सकते हैं, बच्चों के समाजीकरण में उनकी कोई भूमिका नहीं होती, गलत है भाई, क्योंकि फ्रेंड्स की तो भूमिका होती है। बच्चों के समाजीकरण में उनकी लघु लेकिन निरर्थक भूमिका होती है, गलत है भाई, निरर्थक नहीं सार्थक होती है भाई। यह द्वितीयक समाजीकरण का कारक नहीं होता, गलत है भाई, क्योंकि हमने बताया ना सेकेंडरी एजेंसी तो ये है ही, द्वितीयक समाजीकरण तो है ही। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, आंसर नंबर ए। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, according to Lev Vygotsky the zone of proximal development should be used for. तो देखिए teaching and assessment, teaching only गलत है भाई, असेसमेंट ओनली गलत है भाई, असर्टिंग फ्लूइड इंटेलिजेंस ये भी आपका गलत है। आपका करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर, आंसर नंबर फर्स्ट, यानी कि जो आपका जेडपीडी जोन है ना उसका क्या फायदा है, वो टीचिंग के अंदर भी यूज होता है और आपके असेसमेंट के अंदर भी। असेसमेंट में तो कैसे हुआ, भाई बच्चे के बारे में हमें पता चला अगर बच्चा क्या जानता है और क्या जानने के वो लायक है। और टीचिंग का कैसे, इससे टीचर भी तो क्या करेगा, अपने आप में सुधार कर सकता है ना, अगर मैं किस तरीके से चीज़ों को पढ़ाऊँ ताकि बच्चा ज़्यादा अच्छे से सीख पाए। तो आपका जो जेडपीडी है ये आपका टीचिंग में भी यूज होता है और आपके असेसमेंट में भी, ठीक है। आगे चलते हैं, एक विशिष्ट संप्रदाय को पढ़ाने हेतु एक अध्यापिका बच्चे को आधा हल किया हुआ उदाहरण देती है। लेव vygotsky के अनुसार अध्यापिका किस रणनीति का इस्तेमाल कर रही है? मैंने बताया ना भाई, बच्चा नॉर्मल सी बात है किसी कॉन्सेप्ट को कर रहा है लेकिन वो उस चीज़ को कर नहीं पा रहा, तो टीचर क्या करेगी, उसे आधा हल किया हुआ उदाहरण देगी, अब भाई ये इस तरीके से स्टार्ट होता है, और बाद में कहेगी कि अब आगे के क्वेश्चन को आप खुद कीजिए। तो यहाँ पर उसने क्या किया, बच्चे को हिंट दिया, बच्चे को क्लू दिया, अब भाई ये क्वेश्चन इस तरीके से होगा, यानी कि बच्चे की क्या की, हेल्प की। और मैंने बताया ना हेल्प करने को क्या बोला जाता है, स्केफोल्डिंग बोला जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, आंसर नंबर सेकंड। आगे चलते हैं, which of the following are primary socialization agency of children, यानी कि बच्चों के समाजीकरण की प्राथमिक संस्थाएं। मैंने आपको जस्ट अभी बताया, स्कूल एंड नेबरहुड गलत है भाई, ये तो आपके सेकेंडरी में आते हैं। फैमिली एंड मीडिया, भाई मीडिया की वजह से क्या हो गया, ये भी गलत हो गया। नेबरहुड एंड टीचर्स, ये भी क्या हो गया आपका, गलत हो गया। नेक्स्ट आपका फैमिली एंड नेबरहुड, ये होगा आपका करेक्ट आंसर। अब आप ये मत बोलना नेबरहुड तो सेकेंडरी में आता है, हाँ भाई आता है, लेकिन हमें चलना है ऑप्शन के अकॉर्डिंग। यहाँ पे हमें पता है जो फैमिली है ना वो तो हंड्रेड परसेंट क्या आएगी आपकी प्राथमिक होती है, लेकिन साथ में नेबरहुड, क्योंकि फैमिली के बाद बच्चा सबसे पास किसके होता है, आपके पड़ोसियों के पास ही होता है ना। तो करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, फैमिली और नेबरहुड, यानी कि आंसर नंबर फोर। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बच्चा। देखिए यहाँ पर बच्चे के बीच में और अध्यापक के बीच में क्या है, एक कन्वर्सेशन है, ठीक है, वहां पे बातचीत कर रहे हैं, उसके बारे में बताया गया है। देखिए आप, बच्चा मैं पहले के इस हिस्से को पूरी तरह से नहीं कर पा रहा हूं, बच्चा बोल रहा है। तो टीचर ने क्या कहा, यहाँ कौन सा टुकड़ा आएगा या आना चाहिए क्योंकि ये बिल्ली के पैर हैं। तो देखिए यहाँ पर अध्यापक ने क्या किया, बच्चे को हिंट दे दिया। उसने पूछा यहाँ पर क्या आना चाहिए क्योंकि ये बिल्ली के पैर हैं। तो बच्चा बोलेगा यहाँ पर तो पंजा आएगा सर। अध्यापक हाँ सही बोला तुमने, कौन सा टुकड़ा पंजा जैसे दिखता है? तो बच्चे ने जवाब दिया यह वाला। यानी कि बच्चे को क्या मिल गया, हिंट मिल गया, क्लू मिल गया। तो हम इसको क्या बोलते हैं, vygotsky के अकॉर्डिंग स्केफोल्डिंग, सीधा और सिंपल से है। तो आपका आंसर क्या होगा, आंसर नंबर थ्री। आगे चलते हैं, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है लेव vygotsky का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत किससे संबंधित है? देखिए आपको एक चीज याद रखनी है, जो vygotsky theory है ना, इसी को vygotsky theory का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत भी कहते हैं। इसको हम सोशियो कल्चरल थ्योरी भी कहते हैं, ठीक है, सोशियो कल्चरल थ्योरी। तो ये जो नाम है ना, ये आपके vygotsky theory के ही नाम है। तो ये किससे संबंधित है, हमें अच्छे से पता है, किससे संबंधित हो गई, आपकी सोशियो कल्चरल पर्सपेक्टिव के साथ। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर ए। यानी कि जो बच्चा है ना, किससे सीखता है, आपकी सोसाइटी से, आपके कल्चर से, ठीक है, इन सब चीज़ों से। तो आपको एक चीज़ और याद रखनी है, मैं यहीं पर एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको, आगे के क्वेश्चन में पूछी जाएगी। जो vygotsky है ना, इन्होंने तीन चीज़ों पे फोकस किया था अपनी थ्योरी के अंदर। कौन कौन सी थी? एक तो आपकी सोसाइटी यानी कि आपका समाज, यानी कि बच्चा समाज से सीखता है। एक आपका कल्चर यानी कि आपकी संस्कृति, बच्चा किससे सीखता है? अपनी संस्कृति से, अपने लोगों के बीच में रहते हुए सीखता है। एक उन्होंने फोकस किया था आपकी लैंग्वेज पर, यानी कि भाषा के ऊपर। इन्होंने बोला कि जब अगर बच्चे की जो भाषा है ना, भाषा की वजह से ही तो बच्चा एक दूसरे के साथ बात करेगा। अगर उसे लैंग्वेज ही नहीं आती होगी तो वो एक दूसरे से बात कैसे कर पाएंगे। तो इन्होंने मेनली इन तीन चीज़ों के ऊपर फोकस किया था, सोसाइटी पे, कल्चर पे और लैंग्वेज पे। याद रखना आप, यानी कि इन्होंने बताया कि इन तीनों चीज़ों का यूज़ करते हुए क्या होता है, बच्चे का संज्ञानात्मक विकास होता है, ये बोला था इन्होंने, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, आंसर नंबर ए। आगे चलते हैं। Khalistan is the primary agency of socialization, मैं आपको अभी जस्ट बता चुका हूं। स्कूल है भाई, गलत है भाई। मास मीडिया गलत है भाई। रिलीजन गलत है भाई। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, आंसर नंबर डी, यानी कि फैमिली। आगे चलते हैं। Who proposed the term zone of proximal development, यानी कि ZPD, ठीक है, किसने दिया था? इजी है भाई, आंसर नंबर बी, लेव vygotsky ने। आगे चलते हैं। अमन एक पहेली के टुकड़ों को ठीक से लगाने की कोशिश कर रहा है। पहेली के टुकड़े हैं भाई, अच्छे से पढ़ना आप, लेकिन वह सही जगह पर सही हिस्सों को फिट करने के लिए संघर्ष करता है, यानी कि उसे समझ में नहीं आ रहा मैं क्या पर क्या लगाऊं, ठीक है, कैसे क्या और क्यों के रूप में उसकी माँ उसे संकेत प्रदान करती है, यानी कि उसकी माँ क्या दे रही है, उसे हिंट दे रही है भाई, क्या दे रही है, हिंट दे रही है, क्लू दे रही है। तो लेव vygotsky के सीखने के सिद्धांत के अनुसार सीखने की यह प्रक्रिया क्या कहलाएगी? तो नॉर्मल सी बात है, आपको अच्छे से पता है, मैंने क्या बताया था, स्केफोल्डिंग। और इसको इंग्लिश हिंदी में क्या बोलते हैं हम? पाड़। आपको अच्छे से पता होगा, याद आ गया होगा आपको, ठीक है। तो देखिए आप, बच्चे को अभिप्रेरित करेगी, गलत है भाई। बच्चे को आक्रामक बना देगी, ये भी गलत है। अधिगम के लिए पाड़ का काम करेगी, ये आपका करेक्ट आंसर होगा, आंसर नंबर सी। और पाड़ को मैंने बताया ना क्या बोलते हैं, स्केफोल्डिंग, ठीक है। आगे चलते हैं। In Lev Vygotsky theory assisted discovery is aided by. देखिए vygotsky के सिद्धांत के अनुसार सहायक खोज किसमें सहायक है? तो देखिए आप, कोग्निटिव कॉन्फ्लिक्ट की वजह से, गलत है भाई। पीयर कोलैबोरेशन की वजह से, हाँ ये आपका करेक्ट आंसर होगा। पेयर ऑफ स्टिमुलस रिस्पॉन्स, ये भी आपका गलत है। और रेनफोर्समेंट, ये भी आपका गलत है। करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर बी। जब भी vygotsky theory की बात आए ना, आप एक चीज हमेशा याद रखना, सोसाइटी के बारे में, कल्चर के बारे में, लैंग्वेज के बारे में, कोऑपरेटिव लर्निंग के बारे में, पीयर कोलैबोरेशन के बारे में, पीयर ग्रुप्स के बारे में, यानी कि वो सारी चीज़ें जहाँ पर बच्चे एक दूसरे के साथ हेल्प करके सीखते हैं, एक दूसरे की मदद करके सीखते हैं। तो यहाँ पर बात की गई है सहायक खोज की। तो सहायक खोज का मतलब क्या है? आपका पीयर कोलैबोरेशन, यानी कि एक दूसरे की सहायता करते हुए क्या करना, डिस्कवरी करना, खोज करना। तो वो कैसे होगा? आपके पीयर कोलैबोरेशन की वजह से, अकॉर्डिंग टू लेव vygotsky, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आंसर नंबर बी। आगे चलते हैं। Khalistan refers to the learning that children undergo when they enter social institution such as school. यानी कि यहाँ पर क्या पूछा गया है, जो स्कूल है ना, स्कूल के बारे में पूछा गया है। अगर जब बच्चा स्कूल में जाता है ना तो क्या होता है, उसका सोशलाइजेशन होता है। क्यों? क्योंकि स्कूल एक सोशल इंस्टीट्यूशन है। तो यहाँ पर पूछा गया है जो स्कूल है वो किस टाइप की एजेंसी है, तो आपको अच्छे से पता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? स्कूल के बारे में मैंने आपको बताया था कैसी एजेंसी है, सेकेंडरी एजेंसी, यानी कि करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर डी। आगे देखते हैं। Private speech in Vygotsky theory, Vygotsky सिद्धांत के अनुसार जो निजी संवाद, अब देखिए एक नया कंसेप्ट और आ गया आपके पास, आपको पता होगा vygotsky ने कुछ स्पीच के बारे में बताया है, इन्होंने दी है प्राइवेट स्पीच, प्राइवेट स्पीच जिसको बोला जाता है निजी संवाद। तो आपको याद रखना है प्राइवेट स्पीच क्या होती है। आपने नोटिस किया होगा एक जो छोटा बच्चा होता है ना, काफी बार आपने देखा होगा वो अपने आप से ही बात कर रहा है। तो इस अपने आप से बात करने को vygotsky ने बोला था प्राइवेट स्पीच। और इन्होंने बताया था जब बच्चा अपने आप से बात करता है ना तो वो आवाज़ निकालता है, यानी कि आपको वो आवाज़ सुनाई देगी। अब बच्चा क्या कर रहा है, देखो अपने आप से बात कर रहा है। हम काफ़ी बार देखते हैं ना छोटे बच्चों को, तो इसको vygotsky ने नाम दिया था प्राइवेट स्पीच। और इन्होंने ही बात की थी इनर स्पीच की भी, इसके बारे में इनर स्पीच। और इन्होंने इस चीज़ के अंदर बताया था जो प्राइवेट स्पीच और जो इनर स्पीच है ना वो सेम होती हैं, फर्क बस इतना है जब छोटा बच्चा होता है तो वो प्राइवेट स्पीच निकालता है, यानी कि आवाज़ करते हुए बात करता है। लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो जाता है ना, फिर वो कुछ भी सोचता है ना या अपने आप से बात करता है ना, तो वो क्या करेगा, आवाज़ नहीं निकालेगा, वो मन ही मन में सोच लेता है। जैसे आज आप खुद को नोटिस कर लीजिए, आप बोलकर थोड़ी ना कुछ बात करते हैं, जब आपको कुछ सोचना होता है ना तो आप अपने मन मन में ही सोच लेते हैं, आप आवाज़ नहीं निकालते हैं, ठीक है। तो इसको बोला गया इनर स्पीच और एक होती है आपकी प्राइवेट स्पीच। तो आपको याद रखना है प्राइवेट स्पीच के बारे में भी और इनर स्पीच के बारे में भी किसने बात की थी, आपके vygotsky ने। और साथ में एक चीज़ और याद रखनी है, अगर जो ये स्पीच है ना, प्राइवेट स्पीच हो या फिर इनर स्पीच हो, ये किस लिए यूज होती हैं, ये होती हैं बच्चे के बिहेवियर को रेगुलेट करने के लिए, आपके व्यवहार को सही दिशा में ले जाने के लिए। तो वही होगा आपका करेक्ट आंसर। तो देखिए आप, is indicative of children egocentrism, गलत है भाई। इगोसेंट्रिज्म का मतलब है आत्मकेंद्रिता, यानी कि बच्चा सिर्फ और सिर्फ खुद के बारे में ही सोच रहा है, गलत है भाई। Hinders children actions and behaviour, hinders का मतलब होता है अवरोधक, यानी कि यह बच्चे के एक्शन में और बिहेवियर में क्या है, अवरोधक है, गलत है भाई। मैंने आपको अभी बताया नहीं क्या करता है, बच्चों के बिहेवियर को रेगुलेट करवाता है। तो देखिए आप, helps children to regulate their behaviour while doing complex task, ये होगा आपका करेक्ट आंसर। यानी कि बच्चा डिफिकल्ट वर्क कर रहा है और उस वर्क को सही तरीके से करने में, उसके रेगुलेट करने में, उसके बिहेवियर को रेगुलेट करने में जो आपकी प्राइवेट स्पीच है वो हेल्प करती है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, आंसर नंबर सी। आगे देखते हैं, which of the following is a primary agency of socialisation. आपको अच्छे से पता है स्कूल कैसी है भाई, सेकेंडरी आपकी ये नहीं होगी, रिलीजन क्या है, सेकेंडरी है, फैमिली होगी आपकी करेक्ट आंसर, यानी कि आंसर नंबर सी, ठीक है। आगे देखते हैं, एक गणित अध्यापिका उच्चतर कौशलपूर्ण छात्रों को अपने सहपाठियों की सहायता और मार्गदर्शन करवाती है, वे किस सैद्धांतिक कार्य गठन का उपयोग करने का प्रयास कर रही है। यानी मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी ना, किस बारे में, आपकी कोलेबरेटिव थिंकिंग के बारे में या कोलेबरेटिव लर्निंग के बारे में, पीयर कोलेबरेशन के बारे में हमने जस्ट अभी बात की थी। तो मैंने आपको बताया जब भी सहायता की बात हो ना, एक दूसरे के सहयोग से सीखने की बात हो ना, तो हमेशा हम किसके पास जाएंगे, लेव vygotsky के पास, ठीक है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, answer number A, Lev Vygotsky theory of social constructivism, याद रखना आप, ठीक है। तो correct answer answer number A. आगे देखते हैं, लेव vygotsky द्वारा दिए बच्चों के विकास का सिद्धांत किस पर आधारित है। देखिए आप, मैच्योरेशन एंड कल्चर गलत है भाई, लैंग्वेज एंड फिजिकल वर्ल्ड ये भी आपका गलत है, लैंग्वेज एंड कल्चर ये होगा आपका करेक्ट आंसर, क्योंकि किसके बारे में मैंने आपको बताया ना, तीन चीजों पे फोकस किया था, आपकी सोसाइटी, कल्चर और लैंग्वेज। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर सी। आगे चलते हैं, लेव vygotsky के निकटस्थ विकास का क्षेत्र यानी कि जेडपीडी जोन सिद्धांत में शब्दावली निकटस्थ दर्शाती है कि दी गई सहायता शिक्षार्थी की वर्तमान दक्षता की तुलना में क्या है, गोज जस्ट बिलो कुछ नीचे है, गोज जस्ट बियॉन्ड, कुछ ऊपर है, उसी स्तर में है और बहुत ऊपर है। तो मैंने आपको जस्ट बताया था ना, जेडपीटी के अंदर कौन सी चीज़ें काउंट होती हैं, एक तो वो जिसे वो ईजिली कर लेता है और एक वो चीज़ जो वो किसी की हेल्प से करता है। और हेल्प की जरूरत क्यों पड़ती है? जब वो चीज़ आपके स्तर से थोड़ी सी ऊपर हो, ठीक है, तो यानी कि कुछ ऊपर है। आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? गोज जस्ट बियॉन्ड, कुछ ही ऊपर है, इसलिए तो उसे हेल्प की जरूरत पड़ी ना। जो सबसे ज्यादा ऊपर है उसको तो वो कर ही नहीं सकता, जो हमने पढ़ा था थ्योरी के अंदर, ठीक है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर बी। आगे देखते हैं, अक्रम किसी एक ब्लॉक के समूह के साथ खेलते हुए स्वयं को निर्देशित देता है या निर्देश देता है। तो लेव vygotsky के सिद्धांत के अनुसार अक्रम इस वचन को क्या कहेंगे? तो हमने मैंने जस्ट अभी आपको पता है क्या बोलते हैं इसको हम, प्राइवेट स्पीच, यानी कि वो अपने बिहेवियर को रेगुलेट कर रहा है। आप देख सकते हैं वो क्या लगा रहा है, सेट ऑफ ब्लॉक्स लगा रहा है, तो अपने आप को क्या कर रहा है, वो निर्देशित कर रहा है, निर्देश दे रहा है। तो इसको क्या बोला गया? प्राइवेट स्पीच, यानी कि खुद के बिहेवियर को रेगुलेट करना, ठीक है। आगे देखते हैं, परिवार में आरंभ में होने वाली वह प्रक्रिया जिसमें बच्चे अपने व्यक्तिगत पहचान जानना शुरू करते हैं, भाषा सीखते हैं और आरंभिक संज्ञानात्मक कौशल विकसित करते हैं, तो यह क्या कहलाती है? अच्छे से पता है भाई, मैंने आपको जस्ट अभी बताया, परिवार के बाद बारे में बात हो रही है, यानी कि आपकी फैमिली के बारे में। और फैमिली किस में आती है? आपकी प्राइमरी सोशलाइजेशन में। एकदम ईजी है। आगे देखते हैं, कौन सा कथन लेव vygotsky के मूल सिद्धांत को सही मायने में दर्शाता है? यानी कि जो फंडामेंटल प्रिंसिपल है ना लेव vygotsky theory के, उसके बारे में पूछा गया है। तो देखिए आप, learning is an unconscious process, गलत है भाई। सीखना कैसे होता है? कॉन्शियस तरीके से होता है। Learning is a social activity, हाँ ये होगा आपका करेक्ट आंसर। क्योंकि किसकी बात की थी इन्होंने? समाज के बारे में। इन्होंने बोला था कि जो बच्चा है ना वो समाज में रहते हुए ही सीखता है, यानी कि learning is a social activity. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आंसर नंबर बी। प्रोग्राम्ड भी नहीं होगा। आगे देखिए, डिसकंटिन्यूअस तो होगा ही नहीं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर बी। आगे चलते हैं, विद्यालय बच्चों को नए व्यवहार और नियम सिखाते हैं और उसी के अनुरूप क्रिया की अपेक्षा करते हैं। विद्यालय समाजीकरण की संस्था के रूप में क्या कर रहा है? कार्य कर रहा है। फिर से वही क्वेश्चन आपके पास आ चुका है, ठीक है। तो ये क्या है आपकी? प्राइमरी सोशलाइजेशन है, कंस्ट्रक्टिव है, सेकेंडरी है या फिर एनालिटिक है। यहाँ पर बात हो रही है आपके स्कूल के बारे में, तो स्कूल क्या होगी आपकी? सेकेंडरी, यानी कि आंसर नंबर क्या हो जाएगा आपका? सी वाला, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपकी? सेकेंडरी एजेंसी है। आगे देखते हैं, प्राथमिक विद्यालय के बच्चों को पढ़ाने के लिए लेव vygotsky ने निम्नलिखित में से कौन सी तकनीक सुझाई थी? आपको अच्छे से पता है। देखिए आप, instruction scaffolding, yes correct answer, क्योंकि इन्होंने किसके बारे में बात की थी? स्कैफोल्डिंग के बारे में बात की थी। आगे सोचने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर फर्स्ट। आगे चलते हैं, Which of this is not a primary agent of socialization? Primary agent नहीं है ये पूछा है। तो देखिए फैमिली तो आपका है, नेबरहुड क्या है आपका है, पीयर्स क्या है आपका है। करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर डी, यानी कि क्या नहीं है आपकी सरकार नहीं है। अब आप ये मत कहना सर आपने तो प्राथमिक कारक क्या बताए थे, सिर्फ और सिर्फ फैमिली ही बताया था। मैंने वहां पर आपको ये भी बोला था आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग चलना है। अगर आप अच्छे से देखते हैं फैमिली, नेबरहुड और पीयर्स, ये कहीं ना कहीं आपके एजेंट तो है ना, एजेंसी तो है ना, लेकिन जो गवर्नमेंट है वो तो कुछ भी नहीं है, वो आपकी सोशलाइजेशन की एजेंसी थोड़ी ना है। इसलिए यहाँ पर जो गवर्नमेंट है इसको करेक्ट आंसर बताया गया है। ठीक है, तो इस चीज को आप याद रखना, हमें ऑप्शंस के अकॉर्डिंग चलना है। आगे देखते हैं, लेव vygotsky के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को कहा जाता है क्योंकि वे तर्क देते हैं बच्चों का सिखाना संदर्भ में होता है। किसके संदर्भ में होता है? मैंने जस्ट आपको अभी बताया था किसके संदर्भ में, सोशल कल्चरल, क्योंकि इन्होंने बात की थी सोसाइटी के बारे में, आपके कल्चर के बारे में और आपकी लैंग्वेज के बारे में। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर सी। आगे देखिए, जब कोई अध्यापिका किसी विद्यार्थी को उसके विकास के निकट क्षेत्र पर पहुंचाने के लिए सहायता को उसके निष्पादन के वर्तमान स्तर के अनुरूप डालती है तो अध्यापिका किस नीति का प्रयोग कर रही है? मैंने जस्ट आपको बताया ना, क्या करती है वो, बच्चे को स्केफोल्डिंग दे रही है, बच्चे को सहायता दे रही है, है ना, उसकी मदद कर रही है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? स्केफोल्डिंग द चाइल्ड, यानी कि answer number C correct answer है भाई। आगे देखिए, Khalistan is a primary and Khalistan is a secondary agent of socialization. एकदम इजी है भाई। देखिए फर्स्ट में क्या आना चाहिए आपका? प्राइमरी आना चाहिए। तो प्राइमरी क्या है? फैमिली प्राइमरी है, करेक्ट है भाई। और सेकंड में क्या आना चाहिए? सेकेंडरी एजेंसी। सेकेंडरी क्या है आपकी? स्कूल है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आंसर नंबर फर्स्ट ही हो जाएगा। आगे देखने की जरूरत ही नहीं है भाई। आगे देखिए, Lev Vygotsky offered a theory of cognitive development along the principle of, यानी कि लेव vygotsky के संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत किस पर आधारित है? हमें अच्छे से पता है, समाज के ऊपर आधारित है, हम बात कर चुके हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर फर्स्ट, यानी कि सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म। ठीक है, आगे चलते हैं। Which of the following is the term used by Lev Vygotsky to describe child act of speaking to herself? आ गया ना आपका क्वेश्चन। लेव vygotsky ने बच्चे के स्वयं से संवाद करने की क्रिया के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? मैंने आपको जस्ट अभी बताया था। किसकी बात की थी इन्होंने? प्राइवेट स्पीच की। यानी कि जब बच्चा अपने आप से बात करता है ना, अपने बिहेवियर को रेगुलेट करने के लिए, अपने आप को एक सही दिशा में ले जाने के लिए, तो उसको बोला जाता है प्राइवेट स्पीच। मैंने बताया था आपको। ठीक है, आगे चलते हैं। Which of the following are secondary agency of socialization? Secondary पूछा है भाई, फैमिली किस में आती है? आपकी फर्स्ट में आती है, ये तो नहीं होगा। मीडिया हाँ है आपकी, रिलीजन इंस्टीट्यूशन हाँ ये भी है, और स्कूल ये भी आपकी होती है सेकेंडरी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ। देखिए आप आंसर नंबर सी। आगे चलते हैं।
एक अध्यापिका अपनी कक्षा के लिए लेव vygotsky के सामाजिक संरचनात्मक सिद्धांतों पर आधारित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया तैयार करना चाहती है, तो उसे किसके प्रयोग से बचना चाहिए, यानी कि किसका यूज उसे नहीं करना, ये पूछा है भाई। तो देखिए आप ऑप्शंस देखिए आप, designing teaching learning experiences based in social context, सही है भाई, क्योंकि vygotsky ने किसके बारे में बात की है, आपके सोशल कंटेक्स्ट के बारे में तो बात की है, तो ये तो सही है। Closely observing the student attempt of learning, ये भी आपका सही है, क्योंकि बच्चे को आप ऑब्जर्व कर रहे हैं समाज में रहते हुए, तो ये भी कहीं ना कहीं क्या है, सही है आपका। आगे देखिए, use of formal standardised test to access learning, ये आपका गलत होगा भाई। कभी भी हमें मानकीकरण जो टेस्ट होते हैं ना उनका यूज नहीं करना है, हमें फ्लेक्सिबल टेस्टों को यूज करना है, यानी कि सिचुएशन के अकॉर्डिंग। आगे देखिए, प्रोवाइडिंग स्केफोल्डिंग व्हेन नीडेड, ये भी क्या है आपका सही है, इसके बारे में तो बात की है, तो किसका यूज नहीं करेंगे हम, आंसर नंबर सी का। आगे चलते हैं, लेव vygotsky ने अपने सिद्धांत में किसे विद्यार्थियों में अधिगम को सुसज्ज करने के लिए उपयुक्त बताया है, यानी कि to facilitate students learning, which of the following is the suggested by Lev Vygotsky in his theory of social constructivism. तो यानी कि जब बच्चे एक दूसरे की हेल्प करते हुए पढ़ें, टू फैसिलिटेट स्टूडेंट्स लर्निंग, बच्चों की जो लर्निंग है ना उसको क्या करने के लिए, हेल्पफुल बनाने के लिए, तो क्या करेंगे हम, देखिए आप पीयर कोलेब्रेशन एकदम करेक्ट है भाई, क्योंकि इन्होंने इसके बारे में ही तो बात की थी। आगे देखिए, non interference of cultural tools, गलत है भाई, कल्चरल टूल्स की इन्होंने बात की थी लेकिन उसका क्या हो, उसका इंटरफेरेंस हो, नॉन इंटरफेरेंस नहीं, तो ये तो गलत हो गया। फोकस ऑन रोट मेमोराइजेशन, यानी कि रटना, जो रटन प्रणाली है उसको तो हम बंद करना चाहते हैं, तो ये तो हो नहीं सकता। आगे देखिए, डी कॉन्टेक्स्टुअलाइज करिकुलम, ये भी आपका नहीं होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर फर्स्ट। आगे देखते हैं, language play an important role in the cognitive development of children in the theory of, आ गया ना आपका क्वेश्चन, मैंने बताया ना लेव vygotsky ने तीन चीजों पे फोकस किया था, आपकी सोसाइटी पे, आपके कल्चर पे और आपकी लैंग्वेज पे। तो किसका रोल है इसमें, लेव vygotsky का, ये हमसे पूछा गया है। ठीक है, आगे देखते हैं, Vygotsky socio cultural theory asserts that learning is an essential social process that happens during, तो देखिए आप हैविंग कंपटीशन गलत है भाई, having interaction with family and peers, ये होगा आपका करेक्ट आंसर। यानी कि जो आपकी लर्निंग है ना वो समाज में रहते हुए कब होती है, जब आप इंटरेक्शन करते हैं किसके साथ, अपने फैमिली के साथ और अपने समकक्षियों के साथ। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर बी। तो अगर आपको vygotsky theory के मेन मेन पॉइंट याद है ना तो आपके लिए ऑप्शंस को चूज करना बहुत ही ईजी है। ठीक है, आगे देखते हैं, lots of cue about gender appropriate ways of behaving comes from films and advertisement. This highlight that the role of Khalistan as a Khalistan agency of socialization. देखिए, फिल्मों और विज्ञापनों के लिए लिंग उपयुक्त व्यवहार के तरीकों के बारे में बहुत से संकेत मिलते हैं। यह समाजीकरण की खालिस्तान संस्था के रूप में खालिस्तान की भूमिका पर प्रकाश डालता है। यानी कि यहाँ पर बताया गया है जो बच्चे हैं ना वो फिल्मों से, जो आप टीवी देखते हैं ना, जो मीडिया है ना, उनसे काफ़ी कुछ चीज़ें सीखते हैं। तो यहाँ पर यही चीज़ पूछी गई है, जो आपकी टीवी देखना या फिल्म देखना वो किससे रिलेटेड है, तो आप समझ गए होंगे आपके मीडिया से रिलेटेड है। अब आगे पूछ लिया जो मीडिया है ना वो कौन सी एजेंसी है, तो आपको ये भी पता है भाई प्राइमरी है, गलत है भाई। कैसी एजेंसी है आपकी? सेकेंडरी एजेंसी है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? आंसर नंबर बी, क्योंकि आगे स्कूल दे रखा है इसलिए गलत हो गया, ये भी स्कूल है इसलिए गलत हो गया। करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर बी। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in the view of Lev Vygotsky, Lev Vygotsky के विचार में, देखिए आप यहाँ पर यह बताया गया है, आपको याद होगा जो लेव वाइगोत्स्की है ना, उन्होंने तीन चीजों पे फोकस किया था, मैं बता चुका हूं किस किस पे, आपकी सोसाइटी पे, आपके कल्चर पे और साथ में आपकी लैंग्वेज पे, इन्हीं चीज़ों पे किया था ना। और मैंने क्या बताया था आपको, जब ये जो चीज़ें शामिल होती है ना उसकी वजह से क्या होता है, बच्चे का संज्ञानात्मक विकास होता है। तो इस बेस के ऊपर क्वेश्चन है ये। तो देखिए आप, cognition is independent of language, यानी कि बच्चे के संज्ञानात्मक विकास में लैंग्वेज का रोल नहीं होता, तो ये तो गलत है भाई, लैंग्वेज का रोल तो होता है। उसके बाद देखिए cognitive development guides language development, यानी कि जो संज्ञानात्मक विकास है ना उसकी वजह से आपकी भाषा का विकास होता है। ये भी आपका गलत है क्योंकि इन्होंने उल्टा लिख दिया, आपकी भाषा की वजह से आपके संज्ञानात्मक विकास होता है। करेक्ट स्टेटमेंट ये होगी। तो आगे देखिए आप, लैंग्वेज फैसिलिटेट कॉग्निटिव डेवलपमेंट, हाँ ये होगी आपके करेक्ट स्टेटमेंट, यानी कि आपकी भाषा की वजह से क्या हो रहा है, आपका संज्ञानात्मक विकास हो रहा है। आप समझ गए होंगे जो बी वाला ऑप्शन था ना, इसमें इन्होंने उल्टा लिख दिया, इसमें इन्होंने लिख दिया था कि आपके संज्ञानात्मक विकास की वजह से आपकी लैंग्वेज डेवलप होती है, लेकिन ये उल्टा है, आपकी लैंग्वेज की वजह से आपका संज्ञानात्मक विकास होता है। तो करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर सी। ठीक है, आगे चलते हैं। According to Lev Vygotsky which of the following factors facilitate cognitive development of children, यानी कि vygotsky के अनुसार कौन से कारक बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सुगम बनाते हैं। तो देखिए आप, कल्चरल टूल्स सही है भाई, इन्होंने बात की थी। सोशल इंटरेक्शन ये भी आपका सही है। इक्विलिब्रेशन ये गलत है भाई, इन्होंने बात नहीं की थी। रिवार्ड्स की भी इन्होंने बात नहीं की। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर फर्स्ट और सेकंड। देखिए कहां पर है इनके आंसर नंबर सी। आगे देखते हैं, which of the following is the correct example of scaffolding, यानी कि जो पार्ट है ना उसका एग्जैक्ट मतलब सही उदाहरण पूछा गया है, कौन सा होगा। तो देखिए आप, डिक्टेटिंग आंसर्स टू क्वेश्चंस गलत है भाई, यानी कि एज इट इज आपने आंसर्स और क्वेश्चंस को लिख दिया, गलत है ये तो। प्रोवाइडिंग प्रॉम्प्ट एंड क्यूज, ये होगा आपका करेक्ट आंसर, यानी क्या दे रहे हैं आप, आप हिंट दे रहे हैं, आप क्यू दे रहे हैं।
और यही मैंने आपको स्केफोल्डिंग के अंदर बताया था कि ये टेम्परेरी होती है और ये क्या करते हैं, इसमें क्यू दिए जाते हैं, हिंट दिए जाते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर बी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Lev Vygotsky believe that, Lev Vygotsky का मानना था कि learning is mere absorption of knowledge, यानी कि सिर्फ और सिर्फ ज्ञान को ग्रहण करना ही क्या है, सीखना है। गलत है भाई, ऐसा इन्होंने नहीं कहा था। Learning is controlled response to rewards, ये भी गलत है, इन्होंने रिवार्ड्स की तो बात की ही नहीं थी। आगे देखिए, knowledge can be transmitted from the teacher to the student in a passive manner, ये भी आपका गलत है क्योंकि इन्होंने पैसिव मैनर में बात नहीं की थी, इन्होंने तो एक्टिव के बारे में बात की थी। आगे देखिए, knowledge is co constructed in a zone of what the child can do independently and with the support from others. आ गया ना आपका करेक्ट आंसर, जो हमने फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन पढ़ा था। अब क्या बच्चे जानते हैं और क्या किसी की हेल्प से वो जानने के कैपेबल हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर डी। आगे देखिए, according to Lev Vygotsky dash creates our cognitive structure and modify our thinking process, यानी कि लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार हमारी संज्ञानात्मक संरचनाओं की बनावट व हमारी संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं में बदलाव किसके द्वारा होता है? तो देखिए आप, रिवार्ड्स के द्वारा, गलत है भाई। कल्चरल टूल्स करेक्ट है भाई, क्योंकि इन्होंने कल्चर के बारे में बात की थी। स्कीमाज गलत है भाई। कॉग्निटिव कंफ्लिक्ट ये भी गलत है। करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर बी। आगे देखिए, Which of these factor play an important role in cognitive development according to Lev Vygotsky, यानी कि वाइगोत्स्की के अनुसार कौन से कारक संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? तो देखिए आप, लैंग्वेज, यही आपका करेक्ट आंसर होगा भाई। फिरते ही अगर आपको याद है ना थ्योरी अच्छे से तो बहुत ही ईजी है। मैचुरेशन इन्होंने बात नहीं की, ऑर्गेनाइजेशन की इन्होंने बात नहीं की, इक्विलिब्रेशन की इन्होंने बात नहीं की, इन्होंने किसकी बात की थी, आपके लैंग्वेज की, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए अब ये कथन और निष्कर्ष वाले क्वेश्चन है आपके पास। तो सबसे पहले असर्शन दिया है, यानी कथन दिया है, बच्चे व्यवहार के तरीके और अपने रहन सहन के मूल्यों और मानदंडों को अपने परिवार से सीखते हैं। करेक्ट है भाई। आप रहने का तरीका, खाने पीने का तरीका, आपका ड्रेसिंग सेंस आप किससे सीखते हैं? अपने परिवार से ही सीखते हैं ना, अपने फैमिली मेंबर से ही सीखते हैं ना। तो ये स्टेटमेंट तो सही है। आगे देखिए, परिवार बच्चे के समाजीकरण की द्वितीयक संस्था है, ये गलत हो गया भाई। परिवार को मैंने क्या बताया था, आपकी प्राइमरी एजेंसी बताया था, लेकिन यहाँ पर इन्होंने क्या लिख दिया, अब ये क्या है, सेकेंडरी एजेंसी है, इसलिए जो रीजन है वो गलत हो गया आपका, ठीक है। तो देखिए A is true but R is false, ये क्या होगा आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, Which of the following statement about Lev Vygotsky view of children is correct, यानी कि बच्चों के बारे में लेव वाइगोत्स्की के विचारों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, सही है बताना है भाई। तो देखिए, Vygotsky suggested that children have a lot of potential, यानी कि बच्चों में बहुत ही अधिक क्षमता होती है, किस बारे में, That include those task they can do with support. यहाँ करेक्ट है भाई, यानी कि बच्चों में क्या होती है, क्षमता होती है उस काम को करने की जो वो किसी की हेल्प से करते हैं, और इसी के बारे में vygotsky ने बात भी की थी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर नंबर फर्स्ट ही हो जाएगा। आगे देखिए, Vygotsky understand children as blank slate, क्योंकि ब्लैंक स्लेट नहीं होते, इन्होंने इस बारे में कभी बात नहीं की। आगे देखिए, Vygotsky propose that children think quantitatively lesser than adult, यानी कि जो अडल्ट है ना उनसे कम सोच पाते हैं बच्चे, ये भी गलत है, इन्होंने बात नहीं की थी। आगे देखिए, Vygotsky has grossly underestimated the capacity of children, ये भी आपका गलत है, इन्होंने अंडर एस्टिमेट तो किया ही नहीं था, तो ये भी आपका नहीं हो सकता। करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर ए। आगे देखते हैं, When a teacher support the children in putting together a jigsaw puzzle by giving hint and cues, आ गया आपका, क्या कर रही है दीपिका, बच्चों को हिंट और क्यू दे रही है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर बी, स्केफोल्डिंग, एकदम इजी है भाई। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Khalistan and Khalistan are the secondary agencies for socialization of children, यानी कि जो बच्चे के सामाजिकरण के द्वितीय कारक है ना, द्वितीयक एजेंट है ना, उनके बारे में पूछा है। तो देखिए फैमिली एंड नेबरहुड गलत है भाई, क्योंकि फैमिली क्या है आपकी प्राइमरी में आती है। आगे देखिए रिलीजन एंड पेरेंट्स, तो पेरेंट्स की वजह से क्या हो गया, ये भी गलत हो गया, क्योंकि पेरेंट्स क्या है आपकी फैमिली तो है ना, तो इसलिए गलत हो गया। आगे देखिए स्कूल एंड रिलीजन, ये होगा आपका करेक्ट, क्योंकि स्कूल भी क्या है आपकी सेकेंडरी है, और आपका जो धर्म है रिलीजन है वो भी क्या है सेकेंडरी ही है। आगे देखिए फैमिली की वजह से फोर्थ भी गलत हो गया, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर सी। आगे चलते हैं, Children of 4 to 5 years often talk to themselves, यानी कि अपने आप से बात करते हैं। तो this talk according to Lev Vygotsky क्या है, तो देखिए रिफ्लेक्ट देयर इगोसेंट्रिज्म, गलत है भाई, यानी कि उनका जो ईगो है ना, आत्म केंद्रिता है ना, उस, उसको दर्शाती है, तो ये तो गलत है। हमने क्या पढ़ा था, ये बच्चों के बिहेवियर को रेगुलेट करती है। तो देखिए आगे, हिंडर्स देयर कॉग्निटिव डेवलपमेंट, ये भी गलत है। हिंडर्स का मतलब होता है अवरोधक, यानी कि बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में क्या है, अवरोधक है, तो गलत हो गया ना, अवरोधक थोड़ी ना है, वो तो हेल्प करती है। आगे देखिए हिंडर्स देयर सोशल डेवलपमेंट, ये भी गलत है, यानी कि बच्चों के सामाजिक विकास में क्या है, अवरोधक है, इसलिए ये गलत हो गया। तो नेक्स्ट आपका सही हो जाएगा, helps them to regulate their own thinking, यानी कि उनके जो खुद के विचार है ना उसको रेगुलेट करने में हेल्प करती है, उनको सही दिशा में लेकर जाती है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर डी। आगे देखिए, वो एम्फेसाइज दैट इंडिविजुअल डेवलपमेंट, यानी कि जो व्यक्तिगत विकास होता है ना, can not be understood without reference to the social and cultural context. इसके बारे में किसने बात की थी, सोशल एंड कल्चरल कंटेक्स्ट के बारे में, लेव vygotsky ने। एकदम इजी है भाई, करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर फर्स्ट। आगे चलते हैं।
Arnav struggles with addition of 3 digit numbers on his own but is able to do so with support from the teacher. तो देखिए आप, यानी जो अर्नव है ना वो 3 अंकों की संख्या का जोड़ करने में अकेले संघर्ष करता है, लेकिन शिक्षिका की मदद से वह ऐसा करने में क्या है, सक्षम है। तो लेव vygotsky के सिद्धांत के अनुसार यह किस चीज को दर्शा रहा है? नॉर्मल सी बात है, answer number A, zone of proximal development, क्योंकि यहाँ पर स्केफोल्डिंग आंसर नहीं दे रखा, तो जब ऑप्शन में ही नहीं है तो स्केफोल्डिंग किसके अंदर आया था? हमारा जेडपीडी के अंदर, जिसको मैंने बताया था जोन ऑफ प्रोक्सिमल डेवलपमेंट। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आंसर नंबर फर्स्ट। ना ही आपका रेनफोर्समेंट होगा, ना ही मैचुरेशन होगा और ना ही सिंबोलिज्म होगा। आगे चलते हैं। According to Lev Vygotsky learning is, Lev Vygotsky के अनुसार जो अधिगम है ना वो क्या है? A active process of constructing knowledge. हाँ ये आपका सही है भाई, एक्टिव प्रोसेस है ना, मैंने आपको बताया ना। आगे देखिए, ए पैसिव प्रोसेस, इसलिए पैसिव की वजह से गलत हो गया भाई। Function of drill and practice, यानी कि रटने के बारे में बात हो रही है, तो ये भी नहीं हो सकता। A function of stimulus response, ये भी आपका गलत है, क्योंकि जो स्टिमुलस थ्योरी है ना, स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी, ये आपके थॉर्नडाइक ने दी थी, तो ये भी क्या होगा आपका, नहीं हो सकता। करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर फर्स्ट। आगे चलिए, Lev Vygotsky socio cultural theory emphasize teaching learning through. Lev Vygotsky का जो समाज शास्त्रीय सिद्धांत है शिक्षण अधिगम के किस पर बल देता है? तो देखिए आप, रिवार्ड एंड पनिशमेंट पर, गलत है भाई। ड्रिल एंड रिकॉल पर, ये भी आपका गलत है। पीयर इंटरेक्शन पे और आपके स्केफोल्डिंग पे, ये होगा आपका करेक्ट आंसर। इन्हीं के बारे में तो बात की थी लेव vygotsky ने। आगे देखिए, use of analogies and algorithm, ये भी आपका गलत है। करेक्ट आंसर क्या होगा? Answer number C. आगे चलते हैं, Lev Vygotsky theory mainly focus on explaining, किसके ऊपर फोकस करती है? देखिए आप, the impact of heredity on development, गलत है भाई। The role of cultural tool in cognitive development, ये होगा आपका करेक्ट आंसर। तो मैंने बताया ना, जो चीजें मैंने आपको थ्योरी के अंदर बताई है ना, उनसे बाहर कुछ भी नहीं मिलने वाला है, याद रखना आप, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आंसर नंबर बी। आगे चलते हैं, according to Lev Vygotsky teachers can assist in learning by providing appropriate rewards, गलत है भाई। लेव vygotsky ने रिवार्ड्स के बारे में बात नहीं की। गिविंग स्ट्रिक्ट पनिशमेंट, ये भी आपका गलत है, बच्चों को पनिशमेंट तो देनी ही नहीं है। आगे देखिए, changing the nature and quality of support, ये आपका करेक्ट होगा। यानी कि अगर बच्चा सही तरीके से नहीं सीख पा रहा है ना, उसको दिक्कत आ रही है ना, आप क्या कीजिए, आप चेंज कर दीजिए किसको, नेचर को एंड क्वालिटी ऑफ सपोर्ट को। हेल्प देने की जो आपका तरीका है ना, उसको आप चेंज कर दीजिए, कुछ अलग तरीके से बच्चे की हेल्प कीजिए। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर सी। आगे देखते हैं, the nature of relationship between development and learning is viewed by Lev Vygotsky as having which of the following characteristics. देखिए आप, लेव vygotsky द्वारा विकास और सीखने के बीच संबंधों की प्रकृति को निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताओं के रूप में देखा जाता है? तो देखिए, it is a linear in nature, गलत है भाई। The relationship is static in nature, ये भी आपका गलत है। लर्निंग ऑफन प्रीसीड्स डेवलपमेंट और डेवलपमेंट ऑफन प्रीसीड्स लर्निंग। अब इन दोनों में कंफ्यूज होंगे आप। तो देखिए लेव vygotsky ने क्या बोला था, आपका जो सीखना है ना, सीखने की वजह से आपका डेवलपमेंट होता है। यानी पहले आप अपनी सोसाइटी, अपने कल्चर और अपनी लैंग्वेज से क्या करते हैं, चीज़ों को सीखते हैं, और जब आप सीख जाते हैं तब जाके आपका डेवलपमेंट होता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, अब पहले आपकी लर्निंग होगी और उसके बाद ही आपका क्या होगा, डेवलपमेंट होगा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर सी। आपको इस तरीके से क्वेश्चंस को सोल्व करना है, आपको समझना पड़ेगा कि वो एक्चुअल में कहना क्या चाह रहा है। ठीक है, आगे देखते हैं। एक अध्यापिका शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में विद्यार्थियों को सहपाठियों से अंतःक्रिया कराकर एवं सहारा देकर अध्यापन करती है, तो यह शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया किस पर आधारित है? आ गया ना, क्या कर रही है वो, बच्चों की हेल्प कर रही है, वो स्केफोल्डिंग दे रही है। तो किसके ऊपर बेस है स्केफोल्डिंग की थ्योरी? आपकी लेव vygotsky. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? देखिए आप, लॉरेंस कोलबर्ग गलत है भाई, जीन पियाजे ये भी आपका गलत है, लेव vygotsky socio cultural theory ये होगा क्या आपका correct answer. Howard Gardner multiple intelligence theory ये भी आपकी नहीं होगी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर सी। आगे देखते हैं, बच्चों का एक समूह एक डांस रियलिटी शो को अपने खेल का आधार बनाता है। एक जज की नकल करते हुए जफर एक टेबल पर चढ़ जाता है और कमेंट्स देते हुए तालियां बजाता है। इस उदाहरण में समाजीकरण की कौन सी एजेंसी से चित्र है? देखिए आपने कलर्स पे आता था डांस इंडिया डांस, ठीक है, तो ये सब जो आते थे, सीरियल लगा लो आप या शो लगा लो, ये शो आते थे, तो इसको आधार बनाया गया है इस क्वेश्चन को बनाते समय। अब क्या कर रहा है, एक जो बच्चे हैं ना, वो एक डांस रियलिटी शो को देखते हैं टीवी पर और उसी तरीके से खुद भी क्या करते हैं, उसकी नकल करते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया है जो वो टीवी में देख रहे थे ना, या जो रियलिटी शो है ना, वो किससे संबंधित है? तो आपको अच्छे से पता है, एक तो आपकी सेकेंडरी एजेंसी है, और सेकेंडरी एजेंसी में किससे रिलेटेड है, आपके मीडिया से। सीधा और सिंपल सा आंसर है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर ए। तो देखिए ये आपके 54 क्वेश्चंस थे जो आपके 2011 से लेकर 2023 तक जो CTET हुआ है ना, उससे उठाए गए हैं। इनसे बाहर आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। तो अब आपके 6 डेज बचे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। अब मैं ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रैक्टिस सेट है ना, वो आपके लिए लेकर आने वाला हूँ। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही था। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you.